हेलो स्टूडेंट, जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे पास काफ़ी सारे टेन ईयर हैं और ये बेसिकली आपको बता दूँ मैं ये सेमेस्टर थ्री के लिए है। तो काफ़ी बच्चों का कहना था सर टेन ईयर कब आएगा मार्केट में और कौन सा टेन ईयर लेना चाहिए। तो सबसे पहले मैं टेन ईयर बता दूँ होता क्यों है। जो हमारे पिछले दस सालों में du ने क्वेश्चन पेपर बनाए हैं, चाहे प्रोग्राम का हो, चाहे ऑनर्स का हो और चाहे नॉन कॉलेज का हो, उन सभी के क्वेश्चंस पेपर होते हैं विद सॉल्यूशन होते हैं इसके अंदर, सो that आपको एक आइडिया मिल जाए। du का जो पेपर बनाने का पैटर्न होता है मैक्सिमम वो लास्ट ईयर के क्वेश्चंस में से ही उठाता है और लास्ट ईयर का क्वेश्चंस पेपर आपको ऐ-, ऐसे मिलेगा नहीं। तो उस हिसाब से मान लो क्वेश्चंस पेपर भी किसी फ्रेंड से आपने ले लिया दो तीन साल का, तो सॉल्यूशन में आपको काफी दिक्कत आएगा। तो इसमें विद सॉल्यूशन है। और काफी बच्चे कह रहे थे, और मैं काफी टाइम से, अ, shivdas एंड सन्स का एक ऑथर भी हूँ जिसके अंदर मैं टेन ईयर के आपके पास्ट ईयर के सॉल्यूशन डालता हूँ। तो आप देखिए सबसे पहला टेन ईयर है ये BCom प्रोग्राम सेमेस्टर तीन के लिए फाइनेंशियल मैनेजमेंट। काफी बच्चे कह रहे थे कैसे करें, तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर आपका आ गया है। और BCom ऑनर्स का भी ले लो आप, दोनों फाइनेंशियल मैनेजमेंट है। और आप देखोगे इसके अंदर मेरी फोटो भी लगी हुई है, इमेज भी लगी हुई है, क्योंकि कई बार पुराना स्टॉक होता है शॉपकीपर के पास तो वो ना दे दे, तो ये ध्यान रखिएगा जिसमें मेरी इमेज लगी हुई है वही लेटेस्ट है, उसको लीजिएगा। सर कैसे बाय करना है वो सारी चीजें मैं वीडियो के एंड में जानकारी दे दूँगा। अभी हम समझ लेते हैं ये मैंने बनाया और डिजाइन किस तरीके से है, ठीक है। आप सिंपली देखेंगे, मैं इसको थोड़ा सा जूम करके दिखा दूँ। आप सिंपली देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ आपको एक क्यूआर कोड मिल जाता है एप्लीकेशन का, जिसके अंदर आपको सारी वीडियोस अवेलेबल हो जाती है, ठीक है। आपका कंटेंट देखा जाए तो प्योरली du के सिलेबस को फॉलो किया गया है। अगर आप देखते हैं तो du के सिलेबस को फॉलो किया गया है प्रॉपरली, ठीक है। और साथ के साथ इसके अंदर क्या-क्या चैप्टर है मैं आपको ऐसे दिखा देता हूं, शायद ऐसे आपको इजीली, ठीक है, यहां से आपको ऐसे सही विजुअल होगा, ठीक है। ये देखिए आप जैसे कंटेंट देखेंगे यहाँ पे, तो कंटेंट इसको जो डिजाइन किया गया ना, पहले आपके थ्योरी के नोट्स बना दिए मैंने इसमें। बच्चे कहते हैं कि सर थ्योरी का कैसे पढ़ाओगे, कहाँ से पढ़े, तो पहले ही मैंने थ्योरी के नोट्स बना दिए हैं। उसके बाद सारे प्रैक्टिकल के नोट्स बनाए, फिर आपके यूनिवर्सिटी के पेपर्स हैं इसमें। तो तीन तरीके से आपको थ्योरी के नोट्स अगर मैं दिखाऊं तो मान लेते हैं चैप्टर वन। अब देखो चैप्टर वन में से जो क्वेश्चन दो हज़ार नौ में पूछा गया था, तो दस साल से तो पहले हो गया, तो हम दस साल टेन ईयर कहते हैं, लेकिन उससे पहले के भी क्वेश्चंस मैं कोशिश करता हूँ। जो दो हज़ार नौ में पूछा गया था उसका ये क्वेश्चन पूछा गया था, उसका आंसर डिटेल्ड आपको सारा गिवन है यहाँ पे।
अब क्वेश्चन नंबर टू देखिए आप, क्वेश्चन नंबर टू दो हज़ार पाँच regular में पूछा गया। आर का मतलब regular है, एसओएल के आगे sol लिखा है, एनसी वेब के आगे एनसी वेब लिखा है, जब भी पूछा गया है। तो आपका इसी पैटर्न पे सारा का सारा आप देखेंगे टेन ईयर ये बनाया गया है, ठीक है ना। और इस बार मैं कोशिश करने वाला हूं इसके सारे सॉल्यूशंस भी आपको देखे, जैसे प्रैक्टिकल भी आ गया। अब प्रैक्टिकल ऐसा नहीं है कि मिक्स करके, अगर आप कॉस्ट ऑफ कैपिटल पढ़ रहे हैं तो पूरे के पूरे कॉस्ट ऑफ कैपिटल का आपको इजीली मिल जाएगा। कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सारा का सारा सॉल्यूशन भी मिलेगा और क्वेश्चंस भी मिलेगा जो पास्ट ईयर में आया हुआ है। कैपिटल बजटिंग है वो भी मिल जाएगा। तो ये हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट है। एमआरपी देखेंगे आप वन फिफ्टी रुपीज़ का इस पे एमआरपी है, जो कि आपको इजीली आपको आ, मान के चलो टेन से ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। तो मैं हार्डली मान के चलता हूँ एक सौ तीस, पैंतीस, चालीस का जो भी मिल जाए, एक सौ तीस पैंतीस में मिल जाता है इजीली आपको, तीस में मिल जाएगा। आपको कहाँ से लेना है, आपको नियर बाय शॉप आपके पास जो भी है वहाँ पे जाइएगा और आप बोल सकते हैं, देखिए shivdas लिखा हुआ है, shivdas एंड सन्स का टेन ईयर दे दीजिए फाइनेंशियल मैनेजमेंट का। आप इमेज देख लीजिएगा, फोटो देख लीजिएगा, उसके अकॉर्डिंग चलिएगा। दूसरी बात हम बात करते हैं, जो बच्चे दिल्ली में नहीं रहते, दिल्ली से बाहर रहते, तो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर सीधा पब्लिशर का डायरेक्ट मैं हेड का नंबर डाल रहा हूं, आप उनसे डायरेक्ट कांटेक्ट करिए दस से छह बजे और बोलिए सर मेरा ये है, और आपको कैश ऑन डिलीवरी भी ऑप्शन अवेलेबल होता है और प्रीपेड भी होता है। आप वहां पे देखिए आपके घर पे डिलीवर कर दिया जाएगा। सारे टेन ईयर वहां मिल जाएंगे, जो जो चाहिए आप ले सकते हैं। तो ये हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट सेमेस्टर थ्री के लिए आ गया, होपफुली आपको समझ में आएगा। और b.com प्रोग्राम और ऑनर्स देखोगे दोनों है, ठीक है ना। ऑनर्स के आगे ऑनर्स लिखा हुआ है, प्रोग्राम के आगे सिर्फ प्रोग्राम लिखा हुआ है। ये तो था हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट। चलिए सर, और भी कोई सब्जेक्ट है क्या? बिल्कुल, अब देखेंगे आप बिजनेस मैथमेटिक्स, ये b.com ऑनर्स के अंदर है सेमेस्टर तीन के अंदर। मैं सिर्फ सेमेस्टर थ्री की बात कर रहा हूं। इसके अंदर भी सेम पैटर्न है सर, सेम पैटर्न। देखो वैसे भी पता है आपको बिजनेस थोड़ा सा मैथमेटिक्स है, जो कि न्यू सब्जेक्ट्स हो सकता है जिन बच्चों ने पहले ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं लिया था उनके लिए, उनको तो हार्ड वर्क करना है। और ये सारा देखो सिलेबस जो du का दे रखा है, इसके बाद आप देखोगे यहाँ पे तो ये कंटेंट वाइज है, यूनिट वाइज सारे चैप्टर्स कर दिए हैं इसमें। अब देखेंगे इसमें यूनिट वाइज क्वेश्चन स्टार्ट हो गया। इसमें थ्योरेटिकल पार्ट इतना होता नहीं है, तो सारे यूनिट वाइज पूरे सारे सॉल्यूशन, आप सॉल्यूशन देखेंगे ना उठा के क्वेश्चन, तो किस साल में आया हुआ है वो भी लिखा होगा और उसका बिल्कुल इन डिटेल सॉल्यूशन है। जैसे कि मैं कोई भी क्वेश्चन उठा लूं, जैसे कि मान लो आपके सामने असाइनमेंट में क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, थर्टी फोर का ये पूरा है और किसी ना किसी साल में ये क्वेश्चंस आए हुए हैं जिनके आगे लगा पाए हम, मिल पाया कि इस साल में आए, उसके आगे आपको ईयर मिल जाएगा, नहीं तो अदरवाइज आपके सारे पास्ट ईयर के क्वेश्चन हैं। इसके बाद आप देखेंगे आगे जैसे चलेंगे तो आपको यूनिवर्सिटी का पेपर मिल जाएगा। देखिए ये यूनिवर्सिटी पेपर मिल जाएंगे।
जैसे 2022 में जो पेपर आया था, सिर्फ 2022 का नहीं, आप देखेंगे जैसे कि 2022 में आया था तो सिर्फ 2022 का नहीं, उससे ऊपर का भी, पहले का भी आपको मिल जाएगा। 21 आपको उन्नीस, जो पुराने पेपर थे उसको नए सिलेबस के हिसाब से कस्टमाइज करके कर दिया गया है। तो ये था हमारा बिजनेस मैथमेटिक्स। एमआरपी इस पे भी एक सौ पचास रुपए है। तो कॉस्टिंग हमने ये ध्यान रखा है बहुत इफेक्टिव रहे और प्रॉपर एक अच्छे क्वालिटी में आपको लगभग लगभग प्राइस के अकॉर्डिंगली आपको मिल जाती है चीजें। इसके साथ साथ बात करें प्रोग्राम वालों में बिजनेस स्टैट्स है, सेम पैटर्न इस पे भी फॉलो किया गया है, सारी चीजें हैं। इसका प्राइस 140 है, थोड़े से कम पेजेस है क्योंकि हम पेजेस के अकॉर्डिंगली इसमें पेजेस का खर्चा भी आता है। 140 है, ये अराउंड आपको मान के चलो एक सौ पच्चीस पच्चीस के आसपास मिल जाएगा, ठीक है ना। कंटेंट अगर देखना चाहते हो इसके अंदर का तो मैं कंटेंट भी दिखा दूं, आप कहोगे सर आपने अंदर तो दिखाई नहीं क्या है नहीं है, तो ये देखिए यहाँ पे आपको सारा ये यूनिवर्सिटी का है और इंडेक्स में आपको सारे चैप्टर्स देख लो आप, सारे के सारे चैप्टर्स हैं जो कि du के हैं। और लास्ट में देखो यूनिवर्सिटी क्वेश्चन पेपर गिवन है 10-11 के बाद, तो वो भी मिल जाएगा। तीसरा कोर्स सब्जेक्ट है यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, देख सकते हो ऑनर्स का भी है प्रोग्राम का भी, ऑनर्स में ऑनर्स लिखा है, प्रोग्राम में प्रोग्राम में भी लिखा है। अब इसको जो मैंने डिजाइन करा है बिल्कुल सेम और बहुत ही वेल डिजाइन, बहुत ही अच्छे तरीके से किया हुआ है। लाइक दिस, आपको मजा आने वाला है इसके अंदर। सबसे पहले देखो इसके अंदर चैप्टर्स यूनिट वाइज लिख दिया है हमने, सिलेबस जो है ये सारा का सारा चैप्टर और जिसको यूनिट से अलग करना था अलग कर दिया, और उसी के क्वेश्चंस है। देखिए क्वेश्चंस नंबर 1 उसके हिसाब से हमने पूरे नोट्स बना दिए। तो कुछ बच्चे कह रहे थे सर कहाँ से पढ़ें, तो मार्केटिंग के लिए मैं कहूँगा बुक भी बताया हुआ है मैंने, और बाकी इस नोट्स को भी पढ़ लेंगे तो इतना इनफ डाला है मैंने हर जगह से, अलग-अलग राइटर से, अलग-अलग जगह से, जिसका ईजिएस्ट लैंग्वेज हो सकता है हर किसी का इसके अंदर आपको मिल जाएगा क्वेश्चन वाइज। और लास्ट में आपको पेपर तो मिलेगा ही मिलेगा। जैसे देखो 2019 के पेपर हैं, क्या-क्या पूछे गए थे, वो सारी चीजें तो आपको मिलने ही वाली है, ठीक है ना। पेपर वाइज तो आपके पास होगा ही होगा और साथ के साथ ये भी रहने वाला है। तो इसका प्राइस क्या है सर? इसका भी एक सौ पचास रुपये प्राइस है। और सर इसका भी क्या प्राइस है? एक सौ पचास रुपये प्राइस है, ठीक है, दोनों का प्राइस है। तो जो 150 है 20% का डिस्काउंट मान के चलो, तो आपको होपफुली सारी चीजें समझ में आ रही होगी। अब हम बात करते हैं सर, आ जाते हैं कि सर जो ये सारे के सारे आपने 10 इयर्स हमें बताए हैं, ये सारे के सारे, अब मैं क्लासेस का भी बता दूं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि 10 ईयर जब पढ़ने बैठते हैं तो उनको अच्छा खासा प्रॉब्लम होता है। प्रॉब्लम का मतलब कि प्रैक्टिकल में, थ्योरेटिकल चलो पढ़ लिया, प्रैक्टिकल में क्या प्रॉब्लम होता है। जैसे मान लो फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर मैं आया और आने के बाद सपोज करो मैं ये क्वेश्चन करने को बैठा, क्वेश्चन ये क्वेश्चन समझ में आया, लेकिन कुछ आंसर ऐसे शॉर्टकट्स हो डालना पड़ता है मजबूरन हमें, तो उसमें समझ में नहीं आता ये कैसे आया। तो मजे की बात, इन सभी के आपको वीडियोस भी मिलने वाले हैं, इन सभी के आपको वीडियोस आगे देखिए और आपको इन सभी के वीडियो क्यूआर कोड भी लगा हुआ है और साथ के साथ यहाँ भी क्यूआर कोड है। इन पूरे टेन ईयर का सॉल्यूशन वीडियो भी है। हमने अपने पास क्लासेस भी स्टार्ट कर दी है फाइनेंशियल मैनेजमेंट का। बुक्स से हम पूरा पढ़ा रहे हैं, जो आपके यूनिवर्सिटी में बुक है उसके अकॉर्डिंगली पूरा का पूरा पढ़ाया जा रहा है। और फीस जो है अभी गणेश चतुर्थी का ऑफर चल रहा है, सिर्फ सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपकी फीस है। पूरे एग्जाम तक का आपका ये फी रहता है। लाइव क्लास रहेगी, रिकॉर्डेड रहेगी, क्लासेस सात से नौ। जो बच्चे सेमेस्टर थ्री में पढ़ रहे हैं देखो उनको ज़्यादा जानकारी नहीं देनी है। जो जो वीडियो फर्स्ट टाइम देखेंगे उनको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। तो आप यूट्यूब पे भी हमारे वीडियो देख ही सकते हो, अवेलेबल है। यूट्यूब पे थोड़ा सा डिले आता है, हम यूट्यूब पे भी सारी क्लासेस डाल ही रहे हैं। और एप्लीकेशन पे आपको लाइव डाउट सेशन बहुत सारी चीज़ें मिलेगी, यानी आप एक बार जब ज्वाइन करोगे तो आपको रियलाइज होगा क्या लेवल का कंटेंट है, किस हिसाब से आपको सारा कराया जा रहा है, एक एक क्वेश्चन। मतलब आपके पेपर जितने भी आएंगे ना, उस पेपर के अंदर से एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा कि नहीं कराया हुआ। इसकी क्लासेस भी स्टार्ट हो चुकी है। हर सब्जेक्ट की पाँच सौ रुपये फीस है, चाहे ऑनर्स का हो चाहे ये वीडियो लेक्चर्स की बात कर रहा हूँ, बुक्स तो आपको अलग से ही लेने हैं, इसके अंदर नोट्स डाले हुए हैं, ठीक है। ये बिजनेस आपका जो बिजनेस मैथमेटिक्स की भी क्लास स्टार्ट हो गई है, इसकी क्लासेस की भी टाइमिंग आपको सारी जानकारी दे दी जाएगी। अब बात करते हैं सर ये सारे टेन इयर्स मुझे लेने कैसे हैं। लेने का मतलब आप नियर बाय कहीं भी दुकान पे चले जाइए, किसी भी शॉप पे चले जाइए जो आपके नियर बाय बुक स्टोर है, और उनसे आप बोलिएगा shivdas का मुझे टेन ईयर चाहिए, इजीली अवेलेबल हो जाएगा। दूसरी बात, अगर आपको उस दुकान पे अवेलेबल नहीं होता तो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर नंबर डाल रहा हूँ सीधा सीधा पब्लिशर का, आप डायरेक्ट कम्युनिकेट करिए। अमेजन वगैरह पे मत जाइए, वहां पे फिर आप कंफ्यूज हो जाएंगे, पुराने मिल जाएंगे। पब्लिशर को बोलिए सीधा लेटेस्ट टेन ईयर दे दीजिए हमें, वो आपको घर पे कुरियर करा देंगे। कुरियर के चार्जेस नहीं होते इसके अंदर, तो वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट भी डिलीवर्ड हो जाएगा। दूसरी चीज, जिस बच्चे को अभी बोल रहे हैं कि सर बहुत टाइम हो गया है, डेट शीट आ गया है, रिजल्ट आ गया है, पढ़ना स्टार्ट करना है, देखो अभी रिजल्ट आया, हमने फटाफट से टेन ईयर रेडी करके मार्केट में डलवा भी दिया। सेमेस्टर चार का आया तो पांच का भी अब आ जाएगा, अभी तीन का, दो का, एक का रिजल्ट आया, तीन का भी हमने डाल दिया। तो उस सिचुएशन के अंदर सभी के वीडियो क्लासेस भी हैं। जिस बच्चे को क्लास बाय करना है उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जिस बच्चे को टेन ईयर लेना है उनके कॉन्टैक्ट नंबर और उनका वेबसाइट भी डिस्क्रिप्शन में मैं डाल रहा हूँ। प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन को गो थ्रू करिए, फिर पूछिएगा। और आपको अगर ये जानकारी अच्छी लग रही है तो थैंक यू सो मच। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपने चैनल लाइक सब्सक्राइब तो कर ही रखा है, तो उसका क्या बोलना। तो बस एक छोटा सा मैंने सोचा कि आपके लिए एक वीडियो बना दी जाए, और ये सारे टेन ईयर मैंने मंगवाए थे उनसे कि भाई बच्चों को दिखाना है, बता दो किस तरीके का है, कंटेंट दिखाना है, तो उन्होंने आज भेजा है। तो उसका प्रमोशन वीडियो कोई नहीं है, सिर्फ आपके लिए। अब सीनियर हो, सेकंड सेमेस्टर फर्स्ट सेमेस्टर तो देखते आ रहे हो, तो क्या आएगा नहीं आएगा, मुझे इनको प्रमोट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सारे यूनिवर्सिटी वाले बच्चे जानते हैं कि भैया लास्ट टाइम पे तो ऐसे हमें।
ठीक है, तो बस मुझे इतना ही बताना था आपको, और इसी तरीके से मैं आगे भी वीडियो लेके आऊँगा, तो जल्दी से जल्दी स्टार्ट कर दीजिए और मिलते हैं हम किसी ऐसे इंफॉर्मेटिव नेक्स्ट वीडियो में।